राधे राधे फ्रेंड्स, Raj Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे बटाटा पोहा, यानी कि आलू का पोहा। यह बहुत यमी और टेस्टी बनता है। एक साउथ इंडियन रेसिपी है। आप इसे बना करके देखें, यह आपको अवश्य पसंद आएगी। पोहा आप बनाते ही होंगे, आप एक बार इस तरीके से बना करके देखें। मैंने यहाँ दो कप पोहा लिया है। दो कप पोहे को मैंने दो बार पानी से अच्छी तरह वॉश कर लिया है। अब इसको हल्के हाथों से आपको वॉश करना है। तो जैसे पानी डाला और हल्के हाथों से इसे, क्योंकि पोहा टूटना नहीं चाहिए, इसे हल्के हाथों से इस तरीके से आप वॉश कर लें। इस तरह से आप इसे दो बार वॉश कर लें, जिससे कि इसकी जो भी गंदगी है वो निकल जाएगी और आप इसे एक तरफ रख दें। अब एक आलू लिया है जिसको मैंने काट लिया है, ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं करने, पतले स्टेप काट लें। और एक प्याज को मैंने काट लिया है। कढ़ाई को गर्म करेंगे। कढ़ाई जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए, इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। मैंने यहाँ रिफाइंड ऑयल का प्रयोग किया है, आप चाहे सरसों का तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब आलू को इसमें अच्छी तरह से तल लेंगे, जिससे कि आलू पकने लगे। जब आलू 50% तक पक जाए तब इसमें मूंगफली के दाने डाल देंगे और मूंगफली के दानों को भी क्रैकल होने तक पकाएंगे, जब तक कि वो पक, पकने ना लग जाए, जिससे कि सभी चीज़ें अच्छी तरह से। अब इसमें प्याज डाल देंगे और इन सबको अच्छी तरह से पकने देंगे। जब ये सभी चीज़ें नब्बे परसेंट तक पक जाएं तब आप इसमें हरी मिर्च, मैंने यहाँ दो हरी मिर्च ली हैं, इनको कि बारीक काट लिया है, डाल देंगे। और इसमें राई डालेंगे, आधा चम्मच राई का प्रयोग किया है। अब इस तरह से आपको लगे कि आपके आलू तैयार हैं, पक गए हैं और मूंगफली भी भुन गई है, तब आप इसमें देखिए आलू जैसे चाकू से काट करके देख लें, या आप अपने कलछी से ही काटें तो आपके आलू तैयार हो जाएगा। इस तरह से आप अब इसमें मसाले डालेंगे। इसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी डाला है और इसमें जो हमने पोहा लिया था पोहा डाल देंगे और पोहे को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे। अब इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। मैंने यहाँ एक चम्मच नमक का प्रयोग किया और एक चम्मच चीनी डाला है। अब इनको अच्छी तरह से हल्के हाथों से धीरे-धीरे मिक्स करेंगे और इसको कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, जिससे कि ये अच्छी तरह से पक जाएं। जब ये अच्छी तरह से पक जाए तो इसमें एक नींबू का रस निचोड़ करके डाल देंगे। अब इसमें हरा धनिया डालेंगे। आपका इसे एक से दो मिनट और पकाएंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकने दें। अब ये आपके पोहे तैयार हैं। अब इसे हल्का सा पानी डाल करके, ज़्यादा दो चम्मच के लगभग पानी डालना है और गैस को बंद कर दें और इसे ढक कर के रख दें दस मिनट के लिए, जिससे कि इसमें मॉइस्चर बना रहे और खाने में ये सॉफ्ट लगे। इस तरह से आप दस मिनट बाद इसे खोलें और हल्के हाथों से इसे एक चलाएं। जब ये चलाएं तो इन्हें आपके यमी और टेस्टी पोहे तैयार हैं। इन्हें नींबू से और बारीक सेब से सजा करके सर्व करें। Thanks for watching and share this recipe. अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और।